दोस्तों, Australia की तरफ से बहुत ही अच्छी न्यूज़ आ रही है। Australia में helper, packing and warehouse related work मिलना और भी आसान हो गया है। इनफैक्ट Australia ने एक गवर्नमेंट वेबसाइट भी लॉन्च कर दी है जिसमें बहुत सारे लोगों को job मिल रहा है। दोस्तों, Australia में अगर आप अनस्किल्ड कैटेगरी के लिए ट्राई कर रहे हो तो आपको एक्सपीरियंस के बिना भी job मिल सकता है। अगर आपकी एजुकेशन कम है, दैट इज फिफ्थ, एट्थ, टेंथ या ट्वेल्थ पास तक आपकी पढ़ाई हुई है तो भी आपके चांसेस है। और unskilled and semi skilled category of jobs के लिए इंग्लिश टेस्ट की जरूरत नहीं पड़ती है। आपकी एज 18 से 55 के बीच में होनी चाहिए और आपको कोई एजेंट की जरूरत नहीं है जॉब्स के लिए अप्लाई करने के लिए। अभी दोस्तों, Australia में लोगों को अलग अलग subclasses से job मिल रहे हैं। एक तो बहुत ही फेमस वीजा है जिसको बोलते हैं Subclass 482। इसका दूसरा नाम भी है टेम्पररी स्किल शॉर्टेज वीजा। इसके अलावा एक International Labour Mobility प्रोग्राम भी चल रहा है, subclass 189, subclass 190 and subclass 186। इतने सारी डिफरेंट स्कीम्स चल रही है जिसके थ्रू एम्प्लॉयर आपको बुला सकता है दूसरी कंट्रीज से। दोस्तों, Australia में अगर आपको ऐसे हेल्पर भी job मिलता है तो आप 2 से 5 लाख पर मंथ के बीच में कमा सकते हो। ऑब्वियसली आपको सबसे पहले कंपनी से job लेना पड़ेगा और अगर आपको job लेना है तो आपके पास एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का सीवी एंड कवर लेटर होना चाहिए, क्योंकि उसके बिना आप कहीं पर भी जॉब्स के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो। अभी दोस्तों मैं आपको हाई डिमांड जॉब्स के बारे में बताऊंगा, उससे पहले मैं आपको डॉक्यूमेंट्स एंड रिक्वायरमेंट्स के बारे में बता देता हूँ। सबसे पहले आपको एक ऐसा job मिलना चाहिए जो कि फुल टाइम वर्क हो, दैट इज 40 आवर्स पर वीक आपको मिनिमम काम करना है। फिर आपको सफिशिएंट फंड बताना पड़ता है अपने बैंक अकाउंट में कि आप खुद को सपोर्ट कर सकते हो। पिछले 6 मंथ की बैंक स्टेटमेंट बतानी पड़ती है। एप्लीकेशन का फॉर्म फिल करना पड़ता है। आपको जो job मिला है वो हाई डिमांड लिस्ट में होना चाहिए। आपका जेन्युइन इंटेंशन होना चाहिए टू वर्क। आपको एक पीसीसी करवाना पड़ता है, एक ट्रैवल इंश्योरेंस की भी जरूरत पड़ती है और आपके पास एक वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए जिसमें 6 मंथ या उससे ज्यादा की वैलिडिटी बची हो। अब हम दोस्तों ये समझ लेते हैं कि आपको Australia में ही काम क्यों करना चाहिए। Australia में ऐसा क्या खास है कि आपको दूसरी कंट्री को छोड़ के Australia में ही ट्राई करना चाहिए। दोस्तों सबसे बड़ा एडवांटेज आपको Australia में मिलता है कि Australia का क्लाइमेट बहुत अच्छा है और यहाँ पे जो आपको सैलरी मिलती है वो कनाडा के बराबर है। अभी कनाडा उतना अच्छा ऑप्शन नहीं रहा है तो लोग अपनी फेवरेट डेस्टिनेशन Australia को बना चुके हैं। एंड दोस्तों Australia में आपको 2 से 3 साल में पीआर भी मिल जाती है। दोस्तों Australia की नेबरिंग कंट्री है पपुआ न्यू गुइनिया जो कि नॉर्थ में स्थित है और न्यूजीलैंड जो कि ईस्ट में स्थित है। दोस्तों Australia का वर्क कल्चर बहुत ही अट्रैक्टिव है। यहाँ पे वर्क लाइफ बैलेंस बहुत ही अच्छा है। ओईसीडी वर्क लाइफ इंडेक्स में Australia की रैंक नंबर 1 आई थी। तो आपको जितने घंटे का काम मिलता है आपको उतना ही करना है। अगर आप उससे एक्सटेंड करते हो तो आपको ओवर टाइम भी बहुत अच्छा मिलता है। एंड दोस्तों करेंटली Australia की एवरेज मंथली वेजेस $4,000 से $6,000 पर मंथ है, जो कि बहुत ही अच्छा अमाउंट है। और Australia में डाइवर्सिटी ऑफ कल्चर भी है, आपको बहुत सारे इंडियंस भी मिलेंगे। अब दोस्तों हम ये समझ लेते हैं कि कौन से ऐसे जॉब्स है जिनमें बहुत ज्यादा स्किल शॉर्टेज है। Nurses, care givers, baby sitters, software engineer, medical practitioner, delivery boy, truck driver, farm worker, waiter, chefs, electrician, plumber, receptionist, teachers. Teachers में भी आपको किंडरगार्टन टीचर भी मिल सकता है काम और प्राइमरी स्कूल टीचर का भी काम मिल सकता है। इसके अलावा अगर आपकी एजुकेशन अच्छी है तो आपको यूनिवर्सिटी में भी वर्क मिल सकता है ऐसे lecturer, cashier, customer service representative, store supervisor, logistic coordinator, van driver, cab driver, hair stylist, nail technician, laundry attendant, cruise line में क्रू मेंबर या कैफे में बैरिस्टा, इस टाइप के आपको वर्क मिल सकते हैं। बाय द वे, अगर आप मेरे चैनल Limitless Mayank में पहली बार आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और ये वीडियो अच्छा लगता है तो दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। दोस्तों Australia में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज है और आपको सबसे पहले एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का सीवी एंड कवर लेटर बनाना है, के बाद आप राइट प्लेटफॉर्म से अप्लाई करना शुरू कीजिए। अब मैं आपको बता देता हूँ कि अप्लाई कहाँ पे करना है। तो दोस्तों स्क्रीन पर कुछ वेबसाइट्स दिख रही है, इन वेबसाइट्स में आप आज ही से अप्लाई करना शुरू कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों एक गवर्नमेंट वेबसाइट भी निकली है, इस गवर्नमेंट वेबसाइट में भी आप अप्लाई करना शुरू कर सकते हो। अभी बहुत सारे लोगों को जॉब लग रहे हैं तो आपको अप्लाई जरूर करना चाहिए, स्पेशली Subclass 482 से। एंड दोस्तों Subclass 482 एक ऐसी स्कीम है जिसमें आपको 4 इयर्स का भी वीजा मिल सकता है। एंड दोस्तों उसके लिए आपको जॉब्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। आप रोज मिनिमम 1 घंटा दीजिए और आप कुछ महीने पहले से एक्सपेक्ट करके चलिए कि आपको इतना टाइम तो लगेगा to get the job. It's not a one day process. ये याद रखिए कंपटीशन भी रहता है, तो आपको सही जगह पे अप्लाई करना है और सही सीवी एंड कवर लेटर से अप्लाई करना है, तभी आपके चांसेस मैक्सिमम होते हैं। आप इसका बेनिफिट अपने दिमाग में रखिएगा कि अगर आपको Australia में वर्क मिल जाता है तो इंडिया के मुकाबले 5 से 10 गुना ज्यादा सैलरी आप कमाते हो, depending on the work profile. तो सोच क्या रहे हो, आज ही से अप्लाई करना शुरू कीजिए। अभी मैं आपको डेमो भी दिखा देता हूँ कि कैसे आपको इन जॉब्स के लिए अप्लाई करना है। चलिए स्क्रीन पर। दोस्तों अभी मैं आपको Australia की एक बहुत फेमस वेबसाइट है सीक, इसकी लिंक है seek dot com dot A U. यहाँ की मैं आपको वैकेंसी बता रहा हूँ। इसमें आप देख सकते हो अलग अलग वैकेंसी है। मैं आपको सबसे पहले पैकेजिंग वर्कर के जॉब्स का एग्जाम्पल बता रहा हूँ। इसमें आप देख सकते हो प्रोसेस वर्कर की जरूरत है, वेयर हाउस पिकर एंड पैकर की जरूरत है। पिकर एंड पैकर की नाइट शिफ्ट भी है जिसमें आपको थर्टी नाइन डॉलर पर आवर मिलेगा। अब इसके अलावा आप और भी वैकेंसीज देख सकते हो जैसे फूड प्रोसेस वर्कर, इसमें आपको 32 से 37 डॉलर पर आवर मिलेगा। ये जो वर्क है ये सिडनी में है। इसके अलावा अगर आप कोई पार्ट टाइम वर्क ढूंढ रहे थे तो यहाँ पे पार्ट टाइम वर्क भी है पिकर एंड पैकर का, जिसमें आपको हफ्ते में 2 से 3 दिन काम करना रहेगा। तो दोस्तों अभी मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ द मार्केट ग्रोसर का। इसमें पिकर एंड पैकर की जरूरत है। ये फुल टाइम वर्क है, इसमें आपको 25 से 35 डॉलर पर आवर मिलेगा और ओवर टाइम करोगे तो आपको एक्स्ट्रा भी मिलेगा। ये जो वर्क है ये सिडनी में है। इसमें ये आपको शिफ्ट भी दी हुई है सेवन ए एम से थ्री पी एम एवरी डे और लगभग हर रोज ही आपको ओवर टाइम भी करना पड़ेगा। ओवर टाइम में आपको 25% परसेंट एक्स्ट्रा मिलता है। यहाँ पे पार्किंग भी अवेलेबल है, तो अगर आपकी खुद की गाड़ी है तो आप आराम से पार्किंग में पार्क कर सकते हो कभी भी। यहाँ पे की रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है? Picking and packing according to pick slips. आपको स्लिप्स दी जाएगी, उस स्लिप के बेसिस पे आपको सामान उठा के एक पर्टिकुलर जगह पे रखना है। Receiving goods inwards, accurate admin processing of stock, मतलब आपको कितना स्टॉक आया है, कितना स्टॉक जा रहा है, हर चीज का इन्वेंट्री रिकॉर्ड रखना पड़ेगा। Assisting with warehouse organisation, मतलब वेयर हाउस में जो सामान है स्पेशली शेल्फ्स में, उनको ठीक से अच्छे से ऑर्गेनाइज्ड मैनर में रखना पड़ेगा। इसमें एक और चीज चाहिए कि आप फिजिकली फिट होने चाहिए काम करने के लिए। और ये जो वर्क है ये इमीडिएट हायरिंग का है, लिखा हुआ है इमीडिएट स्टार्ट, मतलब अर्जेंट हायरिंग का वर्क है। अभी दोस्तों मैं आपको फ्रूट स्टाफ का भी कुछ वर्क बता देता हूँ। जैसे ये आपको पहली वैकेंसी दिख रही है फ्रूट एंड वेजिटेबल स्टाफ की, यहाँ पे आपको थर्टी से थर्टी फाइव डॉलर पर आवर मिलेगा। इसके अलावा फ्रूट एंड वेजिटेबल असिस्टेंट की भी जरूरत है। ये जो आउटलेट है, आउटलेट का नाम है फ्रूटी लाइफ, इसमें आपको थर्टी फाइव डॉलर पर आवर मिलेगा। इसमें बेसिकली स्टोर है फ्रूट एंड वेजिटेबल की, उस स्टोर को असिस्ट करना है। इसके अलावा एक जो जॉब है इसमें पिकर, पैकर और ड्राइवर तीनों की जरूरत पड़ती है। इसमें आपको सेवेंटी थाउजेंड से एट्टी थाउजेंड डॉलर एवरी ईयर मिलेगा। ये जो कंपनी है इसका नाम है द होलसेल फ्रूट कंपनी, और ये जो वैकेंसी है ये दो दिन पहले ही निकली थी। तो दोस्तों इसी टाइप से वैकेंसीज निकलती है। ये वेबसाइट का नाम है सीक डॉट कॉम और इसमें आप अप्लाई करना शुरू कर सकते हो। तो दोस्तों जैसे आपने देखा इस तरीके से आप जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। वैकेंसीज बहुत सारी है, आपको रेगुलरली अप्लाई करना पड़ेगा। अप्लाई करोगे तभी रिजल्ट मिलेगा। अभी चार पांच स्कीम्स चल रही है जिसके थ्रू एम्प्लॉयर आपको दूसरी कंट्री से हायर कर सकता है। अगर आपको कोई भी कंपनी जॉब देती है तो आपको एम्प्लॉयर लेटर ऑफ स्पॉन्सरशिप देता है और आपके बिहाफ पे वर्क परमिट भी इनिशिएट करता है, और आपको कंपनी की तरफ से कोई पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट मिल जाता है जिससे आप डिस्कस कर सकते हो अगर आपको वीजा रिलेटेड कुछ भी क्वेरीज है तो। इसलिए आपका मेन फोकस होना चाहिए to get the job from the employer. अगर आपको कोई कंपनी से जॉब मिल जाता है तो कंपनी आपको फुल सपोर्ट करती है। एंड यस, आप फैमिली के साथ भी शिफ्ट हो सकते हो। आपकी वाइफ के लिए स्पाउस वीजा रहता है, बच्चों के लिए डिपेंडेंट वीजा रहता है। इनफैक्ट Australia एक ऐसी कंट्री है जिसमें आप अपने पेरेंट्स और ग्रैंड पेरेंट्स तक को बुला सकते हो। तो आज ही से अप्लाई करिए। और मेरे चैनल Limitless Mayank में अगर आप पहली बार आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगता है तो दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। So that's all for this video. I wish you all the best and see you in the next video.